Hi guys welcome back to another video of Koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और आज का दिन सभी पाइनियर्स के लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि हर एक कंट्री के अंदर इंडिया, मलेशिया, रशिया, चाइना और भी बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर pi network का बहुत ही बड़े लेवल पे सेलिब्रेशन हो रहा है। और दोस्तों एक बहुत बड़ी GOOD NEWS निकल के आई है, सचिन तेंदुलकर जो कि इंडियन क्रिकेट टीम के कप्तान रह चुके हैं, उन्होंने pi का प्रमोशन किया है। हाँ दोस्तों, आप सभी ने सही सुना, pi का ऑफिशियल प्रमोशन हुआ है। उस चीज़ को लेके मैं आप सभी को दिखाने जा रहा हूँ। और दोस्तों अभी के टाइम में pi network के बहुत सारे अपडेट्स आ चुके हैं वेब को लेके, उसके साथ एनएफटीज को लेके और किस तरीके से मेटावर्स काम करने वाला है, चैट जीपीटी को लेके। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़, अभी के टाइम में सबसे बड़ी समस्या केवाईसी को लेके बनी हुई है और ओपन मैनेट और लिस्टिंग को लेके क्या अपडेट है, सारी चीज़ें आज जानने वाले हो इस वाली वीडियो के अंदर। दोस्तों वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना, तभी आप सारी चीज़ों को अच्छे से समझ पाओगे, क्योंकि बीच में और एंडिंग में आप सभी के लिए कुछ सरप्राइजिंग है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं एंड चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। पहला अपडेट आ चुका है मलेशिया से, और मलेशिया के अंदर एक रीयूनियन मीटिंग हुई है जहां पे बहुत ही अलग लेवल पे pi network का प्रमोशन हो रहा है और pi network का सेलिब्रेशन हो रहा है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो किस तरीके से लोगों ने एज अ यहाँ पे केक कट किया है, प्रॉपर सेलिब्रेशन कर रहे हैं और इतने सारे पायनियर्स इस तरीके से सेलिब्रेट कर रहे हैं कि कोई फेस्टिवल है। और दूसरी चीज यहाँ पे ऐसा लग रहा है सभी एज एक फैमिली मेंबर्स हैं। एंड गाइस चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे आप सभी देखो pi ने बहुत सारी अपनी एप्लीकेशंस को रेडी कर लिया है और सिंपली आप इसको pi ब्राउजर के अंदर pi ऐप डॉट लिंक के अंदर देख सकते हो। इस टाइप का कुछ इंटरफेस आप सभी को देखने को मिलेगा और यहाँ पे बहुत सारी pi की एप्लीकेशंस हैं, जैसा कि मैं आप सभी को स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। यहाँ पे गेमिंग एप्लीकेशन की बात करें, पेमेंट एप्लीकेशंस की बात करें और भी अदर एप्लीकेशंस की बात करें, सारी एप्लीकेशंस यहाँ पे अभी हमें देखने को मिल रही है। और उसके साथ यहाँ पे अब आप जाके रिव्यू कर सकते हो और उसके साथ आपको अच्छा लगता है तो अपने हिसाब से आप इसको रेटिंग भी दे सकते हो। जैसा कि यहाँ पे आप देखो 4.9 की रेटिंग मिली है, 4.8 की रेटिंग मिली है, 4.8, 4.7, तो 4.8, 4.7 जो ये रेटिंग होती है बहुत ही बेहतरीन रेटिंग होती है। इसका मतलब ये होता है कि जो एप्लीकेशन है प्रॉपरली 100% काम कर रही है और प्रॉपर तरीके से काम कर रही है, जो कि एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है और इस चीज़ को फाइनली अब आप सभी के बीच में ला दिया गया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि pi डायो क्लब की तरफ से आ चुका है। हैप्पी pi डे जो बताया जा रहा है, आज का सेलिब्रेशन डे है और उसके साथ pi डायो एन आर्ट गैलरी, यहाँ पे बेसिकली बहुत सारी चीज़ें दिखाई जा रही है। जैसा कि आप सभी स्क्रीन पे देखो, यहाँ पे एक जो स्क्रीन पे आपके दिखाई दे रहा है ये मेटावर्स करके है जो आप सभी को एक्चुअली रियल लगता है। और बेसिकली इस टेक्नोलॉजी को pi network अडॉप्ट कर रहा है और उसके साथ और भी चीज़ें हैं जो आपको फ्यूचर में हेल्प करेगी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि इंडिया से आ चुका है। इंडिया के अंदर भी सभी पायनियर्स pi के केक को कट कर रहे हैं और pi का सेलिब्रेशन बहुत ही ज़ोरों शोरों से कर रहे हैं। आज के दिन मोटा मोटी हर एक कंट्री के अंदर pi को एक फेस्टिवल की तरह सेलिब्रेट किया जा रहा है, जैसा कि आप सभी देख रहे हो। एंड गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। ट्विटर का मैंने ट्रेंडिंग पेज खोल रखा है, यहाँ पे आप सभी देखो pi डे करके इंडिया के अंदर ट्रेंड कर रहा है, बिजनेस एंड फाइनेंस के अंदर भी ट्रेंडिंग में है pi network करके। आज के दिन एज अ ट्विटर पे और कल भी pi network ने अपने आप को ट्रेंड किया, जो कि एक बहुत बड़ी बात है ट्विटर पे ट्रेंड होना। एंड गाइस अब हम चलते हैं इंटरनेशनल अपडेट्स की तरफ। पहला अपडेट आ चुका है चाइना की तरफ से। आप इस वाली फुटेज के अंदर आप देखो किस तरीके से चाइना के अंदर कितने सारे पायनियर्स एज अ इस इवेंट को सेलिब्रेट कर रहे हैं और यहाँ पे लाइव फुटेज है जो आप सभी के सामने यहाँ पे प्ले हो चुकी है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे आप देखो किस तरीके से लोग अपने घरों के अंदर भी pi के सेलिब्रेशन को बहुत ही बेहतरीन तरीके से सेलिब्रेट कर रहे हैं और ये एक दो कंट्री का नहीं है, बहुत सारी कंट्री से ऐसे अपडेट्स आ चुके हैं। एंड गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ और यहाँ पे बेसिकली आप सभी को आइडिया लगने वाला है pi network के प्राइस को लेके। यहाँ पे मैंने इसको ओपन कर चुका हूँ, 15 pi के आसपास की पेमेंट हुई है और आज की डेट है और प्रॉपर यहाँ पे आईडीज लिखी गई हैं। और यहाँ पे जो पेमेंट रिसीव हुई है, मतलब कि 15 pi की जो वैल्यूएशन मिला है वो 75 यूएस डॉलर के आसपास हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि प्राइस को लेके ही है। यहाँ पे आप देखो 50 pi के आसपास एज अ pi के कॉइन्स को दिया गया है और 250 यूएस डॉलर से हमें यहाँ पे रिसीव हुआ है, मतलब जिसको ये रिसीव हुआ है। तो आप सभी देखो जो pi network का प्राइस है अभी तो ऑफिशियली फिक्स नहीं किया गया, पर फिर भी जो इसका डिफरेंस है वो बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलता है। अभी तो ये ऑटोमेटिकली सिमिलर है, बट अलग अलग जगह पे आप सभी को इसके जो प्राइस है अलग अलग देखने को मिलते हैं। वो सारी चीज़ें डिपेंड करती है कौन सी कंट्री किस तरीके से एज अ इसको एक्सेप्ट कर रही है और pi network ने ऑफिशियली ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं इकोनॉमिक्स पे और डिमांड एंड सप्लाई पे। एंड गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ जो कि सचिन तेंदुलकर सर ने pi का किस तरीके से प्रमोशन किया है। आप यहाँ पे देखो जो मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में बताया था। सबसे पहले आप देखो ओरिजिनल अकाउंट है और यहाँ पे बताया जा रहा है I ask chat GPT what is the last digit of Pi network. इन्होंने बेसिकली पूछा है चैट जीपीटी से कि एज अ लास्ट डिजिट क्या है pi का, ठीक है। और जो ये pi की बात कर रहे हैं ये मैथमेटिक्स टर्म वाले pi की बात कर रहे हैं और उसके साथ बताया जा रहा है कि ये इरेशनल नंबर है जिसके डेसिमल्स यहाँ पे आप सभी को इन्फिनिटी तक चलते हैं और रिपीट नहीं होते। और इस टाइप की कुछ वैल्यू आप सभी को देखने को मिलती है थ्री पॉइंट वन फोर समथिंग जो कि स्क्रीन के सामने है। तो आप सभी के मन में ये चीज़ है कि यहाँ पे किस तरीके से pi का प्रमोशन हो गया, आप मुझे ये क्लियर करो। आप सभी के मन में ये क्वेश्चन है और आप सभी को ही आज इससे ही बेनिफिट मिलने वाला है। वो कैसे मैं आपको बताता हूँ। अभी कुछ दिनों पहले नासा ने भी सेम pi डे करके प्रमोशन किया था और बहुत ही ज़्यादा रीच मिली थी उससे। होता क्या है इससे, किसी भी कंपनी, बड़ी कंपनी का आप नेम देखते हो तो उसी नेम से कोई प्रमोशन होता है। जैसे कि अमेज़न है और अमेज़न नाम से कुछ और चीज़ हो रही है तो कहीं ना कहीं अमेज़न का ही प्रमोशन हो रहा है, क्योंकि बेसिकली pi को तो सभी जानते हैं क्योंकि मैथमेटिक्स टर्म में है, बट अभी के टाइम में सबसे ज़्यादा जो क्रेजी चीज़ चल रही है वो cryptocurrency चल रही है। और cryptocurrency के अंदर भी जो pi network है, तो बेसिकली हम सब pi network प्रॉपरली तो बोलते नहीं है, pi pi बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं क्या होगा, सोशल मीडिया पे सचिन तेंदुलकर सर ने इसका पोस्ट किया तो जो मार्केट है ओवरऑल उसमें एक पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है, क्योंकि ब्रांड जितना ज़्यादा उसको आप सुनते हो तभी वो ब्रांड बनता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ये चीज़ है कि pi का जितना ज़्यादा प्रमोशन हो रहा है, इनडायरेक्टली pi का ही प्रमोशन हो रहा है ना, आप यहाँ पे समझो, क्योंकि in a mathematics term pi को तो सभी जानते हैं, बट इसको बहुत लोग जानते हैं, बट अब और लोग जानने वाले हैं। तो ये तरीका है pi का प्रमोशन करने का। आप पॉजिटिव वे में समझे किस तरीके से मार्केटिंग इनडायरेक्टली हो रही है। और उसके साथ नासा ने भी किया, और भी बड़े-बड़े लोग इस चीज़ का प्रमोशन कर रहे हैं। और आज के दिन ही मैथमेटिक्स टर्म का pi डे भी होता है, और उसके साथ यहाँ पे आज के दिन ही 14 मार्च को pi डे स्पेशल है, जो कि पूरे वर्ल्ड के अंदर सेलिब्रेट किया जा रहा है और ट्विटर पे भी ट्रेंड कर रहा है। तो दोनों एक तरीके से क्लैश हो रहे हैं, और उस क्रैश में हो क्या रहा है कि दोनों का क्रैश होने से आपको ओवरऑल बेनिफिट मिलेगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ। आज 14 मार्च है, फिर भी आज ओपन मैनेज नहीं किया गया, कोई भी लॉन्चिंग नहीं देखने को मिली pi network की तरफ से। बेसिकली ये फिर दोबारा डिले हो चुका है। सभी लोग अभी के टाइम में बहुत ज़्यादा गुस्सा है, डिसअपॉइंटेड है pi network की तरफ से, और जो नेगेटिव लोग हैं अभी के टाइम में बहुत ज़्यादा न्यूज़ फैला रहे हैं कि ये प्रॉपरली स्कैम है, इसका फ्यूचर कुछ नहीं है। बट जो पॉजिटिव लोग हैं, जो बेसिकली भरोसा करते हैं pi पे, जिन्होंने माइन किया है, उनका एक भरोसा ये है कि pi network उनको एक बेहतरीन चीज़ देके देगा फ्यूचर में। इसीलिए सब लोग टेंशन में हैं कि केवाईसी को किस तरीके से जल्दी कराया जाए। और यहाँ पे रोकने का सबसे बड़ा रीज़न केवाईसी है, जो कि सबको बेसिकली पता है। अभी के टाइम में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो इसके साथ कंटिन्यू करेंगे, बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो इसको छोड़ेंगे। तो छोड़ने का अभी के बारे में आपको मैं बताऊं कि इसको छोड़ना चाहिए या नहीं छोड़ना चाहिए, माइन करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि अभी के टाइम में कहीं ना कहीं pi network की भी गलती है कि इतना डिले क्यों कर रहा है। तो रीज़न तो ये है, पर कहीं ना कहीं pi की इंटरनली गलती है कि इसको स्ट्रांगली ठीक करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी crypto करेंसीज हैं मार्केट के अंदर जो कुछ ही मिनटों के अंदर के वेरीफाइड कर चुका है। और pi network की मैं ये बात मानता हूँ कि pi की जो कम्युनिटी है पूरे वर्ल्ड से है, तो बहुत ज़्यादा pi के पाइनियर्स हैं। और अभी के टाइम में pi के जो भी अकाउंट्स है उसके अंदर फेक अकाउंट्स के मात्रा बढ़ चुकी है, तो इस वजह से यहाँ पे क्लासिफिकेशन में दिक्कत होती है। तो अभी ज्वाइन होना चाहिए या कंटिन्यू करना चाहिए या नहीं? तो जैसा कि बिटकॉइन के साथ हुआ था, जब cryptocurrency का जब नया नया आया था मार्केट के अंदर, उस टाइम पे लोगों को कुछ भी नहीं पता था और बिटकॉइन जिस तरीके से आया तो सबने उसको ऐसी हवे में लिया था और जिन लोगों ने एज अ उसको ऐसे ही वेस्ट कर दिया। एक न्यूज़ आपने देखी होगी, दस हज़ार बिटकॉइन से एक आदमी ने एज अ पिज़्ज़ा बुक किया था, क्योंकि उस टाइम पे एज अ पेमेंट्स को ऑन किया गया था बिटकॉइन की। तो जैसे ही उन्होंने उसको कर दिया और कुछ टाइम बाद, कुछ साल बाद बिटकॉइन का प्राइस रिलीज़ हुआ, तो सभी लोग प्रॉपरली शॉक हो चुके थे कि एक बिटकॉइन जो नई डिसेंट्रलाइज cryptocurrency है जिसके अंदर किसी का भी प्रॉपरली कंट्रोल नहीं होता, तो ये कैसे इतना ज़्यादा हाई प्राइस दे सकती है और सभी कंट्री के अंदर इस चीज़ को एक्सेप्ट किया गया। और अभी के टाइम में इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा एज अ cryptocurrency के अंदर इन्वेस्ट करने वाले लोग बढ़ चुके हैं, यूएसए के अंदर सेकंड नंबर पर, ऐसे करके बहुत सारी अलग अलग कंट्री के लोग जुड़ चुके हैं। वो सिर्फ और सिर्फ जो रिवोल्यूशन आया है वो बिटकॉइन के चक्कर में आया था। और जिन लोगों ने एज अ आदमी ने दस हज़ार के आसपास ऐसी आई I mean mean, कुछ बाय कर लिया था, और भी बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने कुछ ना कुछ बाय किया होगा, तो उस टाइम पे सभी लोग पछता रहे हैं क्योंकि ये करोड़ों तक का जो अमाउंट है वो ऐसे ही वेस्ट हो गया, जो कि नॉर्मल अमाउंट में चीज़ें बाय की जा सकती थी। तो कहीं ना कहीं मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि फ्यूचर में कल को ऐसा ना हो जिन्होंने एज अ ज्वाइन कर रखा हो उसको बहुत बेस्ट वैल्यू देखने को मिले, क्योंकि ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है, ऐसा हो चुका है, इसलिए बताया जा रहा है, ये उदाहरण सभी जानते हैं इसीलिए बताया जा रहा है। और फ्यूचर में क्या पता pi network का एक बहुत बेहतरीन प्राइस देखने को मिले, तो जिसको मिले, जिसने माइन किया होगा उसको तो बेनिफिट हो जाएगा। और बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने आ, सब कुछ कर लिया, केवाईसी छोड़ दिया क्योंकि यार इसमें लगता है कुछ नहीं होने वाला, तो फ्यूचर में कहीं हाई प्राइस निकल गया तो उस टाइम पे रिग्रेट होने का कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। जैसा कि बिटकॉइन के जो पाइनियर्स थे उनको एज अ लॉस हुआ, बहुत बड़ा लॉस हुआ, जैसा कि आप सब जानते हो। तो कहीं ना कहीं ये स्टोरी है जो चीज़ें आपको समझनी होंगी, क्योंकि cryptocurrencies में ऐसा हो चुका है। और अब भी के टाइम में pi network को इतना स्पेशल क्यों बनाया जा रहा है, क्योंकि आप सब जानते हो pi एक चीज़ पे काम नहीं कर रहा, वो एआई टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है, वेब पे काम कर रहा है, मेटावर्स पे काम कर रहा है, एनएफटीज़ पे काम कर रहा है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप डेली बेसिस पे जानते रहते हो। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो, अगर वीडियो आपको एक परसेंट भी अच्छी लगी तो प्लीज़ गाइस एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।